हाय डियर फ्रेंड, आप सभी देख रहे हैं Soil mechanics और Soil mechanics में हम सभी आज बात करने वाले हैं determination of coefficient of permeability. ठीक है, permeability डिटरमाइन करने वाले हैं और यहाँ पर आपके स्क्रीन पर दिख रहा हुआ है कि कौन-कौन से मेथड हैं to determine coefficient of permeability. और वीडियो देखने से पहले तो एक रिक्वेस्ट करूँगा कि आप अपने जो दोस्त मित्र हैं उनको शेयर कर लीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो आप बीच में लाइक कर देना और कमेंट भी ज़रूर कर देना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं method to determine coefficient of permeability. क्या क्या कौन कौन से मेथड हैं जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाले हैं, आइडियाज़ देने वाले हैं। ये इसलिए मैं थोड़ा सा ऐसे बना के और आपके सामने लेकर आता हूँ ना कि ताकि आपको आइडिया मिल जाए। ठीक है, देखो लैबोरेटरी मेथड होता है, फील्ड मेथड होता है और इनडायरेक्ट मेथड होता है। तीन मेथड होते हैं to determine coefficient of permeability. अब लैबोरेटरी जो मेथड है जो आपके सिलेबस में इंपॉर्टेंट है, आप में आपका जो सिलेबस है उसमें लैबोरेटरी मेथड काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आ सकते हैं। इससे फॉर्मूले भी आप यहाँ से देखने को मिल जाएगा आपको कि फॉर्मूले क्या होते हैं, इससे आपको काफ़ी आइडिया मिल जाएगा। वहीं आप दूसरा देखेंगे एक फील्ड मेथड। फील्ड मेथड में देखेंगे तो दो मेथड हैं, पंपिंग आउट टेस्ट और pumping in test. Out test, pumping out test और पंपिंग इन टेस्ट है। ठीक है, जो आपके सिलेबस में नहीं है। वही इनडायरेक्ट मेथड की बात करूं, computation from the particle size या कंप्यूटेशन फ्रॉम कंसोलिडेशन टेस्ट, तो ये भी आपके सिलेबस में नहीं है, लेकिन मैं जस्ट आपको बता देता हूं कि ये चीज़ें हैं डिटरमाइन करने के लिए। ठीक है, किसको, coefficient of permeability को डिटरमाइन करने के लिए ये भी आ, वे हैं, मेथड हैं जिसे आप coefficient of permeability को डिटरमाइन कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि मैं ये जो ये जो दो पॉइंट दिए गए हैं यहाँ पर मैं आपको बता दूं, ये जो फील्ड मेथड आपका दिया हुआ है, चाहे इनडायरेक्ट मेथड जो दिए हुए हैं, ये अगर चाहते हैं कि मतलब इसके ऊपर भी मैं वीडियोज बनाऊं तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं कि सर फील्ड मेथड जो होते हैं पंपिंग आउट टेस्ट या पंपिंग इन टेस्ट, उस पर भी आप वीडियो बनाओ अगर आपको ज़रूरत हो। ठीक है, ठीक है, बाकी आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग तो लेबोरेटरी मेथड है। ठीक है, चाहे अगर आपको ज़रूरत है इनडायरेक्ट मेथड, जैसे इनडायरेक्ट मेथड में computation from the particle size, particle size से हम कैसे permeability को डिटरमाइन करते हैं या कंसोलिडेशन से कैसे कंप्यूट करते हैं permeability, coefficient of permeability को कर, कैसे करते हैं, वो इनडायरेक्ट मेथड है। वहीं फील्ड मेथड में बोलोगे कि पंपिंग आउट टेस्ट किस तरीके से होता है, कैसे परफॉर्म होता है, क्या होता है, कैसे होता है, इन सभी चीज़ों को जानना है या पंपिंग इन टेस्ट के बारे में जानना है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि अगर आपको जानना है। बाकी ये जो दोनों चीज़ें हैं, कांस्टेंट हेड permeability टेस्ट या फॉलिंग हेड permeability टेस्ट, ये चीज़ें तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में मैं बता दूंगा। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको आइडिया दे दूंगा कि ये क्या होते हैं। ये जो फॉलिंग हेड है ना, इसको वेरिएबल हेड भी बोला जाता है। ठीक है, वेरिएबल हेड permeability test भी बोला जाता है। तो ये याद रखिएगा, वो कांस्टेंट हेड है, मतलब उसका जो हेड होगा ना वो कांस्टेंट होगा। हेड मतलब अब अभी तक अब हम देखते आए हैं कि टोटल हेड ये सब मतलब क्या रिप्रेजेंट कर रहा था उसकी हाइट को, ठीक है, कि उसका जो हाइट है permeability जो टेस्ट करने वाले हैं, जो वाटर के लेवल का हाइट है वो कांस्टेंट है, ठीक है, उसके बेस पे। फॉलिंग हेड में मतलब फॉलिंग हेड बोले जाए या वेरिएबल हेड बोला जाए, वेरिएबल हेड मतलब उसका जो हेड है वो वेरिएबल होते रहेगा, कम ज़्यादा होता रहेगा, वो चीज़ें हैं, ठीक है। अभी कांस्टेंट हेड की अगर मैं बात करूँ ना तो वो सैंड और ग्रेवल के लिए होता है। कांस्टेंट हेड के लिए अगर बात करूँ तो सैंड और ग्रेवल जैसे अगर कोई सॉइल है तो उसके लिए ये constant head permeability test better होता है। वहीं अगर फॉलिंग हेड की अगर मैं बात करूँ तो वो सिल्ट हुआ चाहे क्ले हुआ, ठीक है, जिसकी क्ले में भी साइज थोड़ी ज़्यादा हो उसके लिए इम्पोर्टेंट है। तो ये मुझे ऐसा लगता है कि इसका जो मेन जो फंडामेंटल है ना वो चीज़ें मुझे समझाना था कि ताकि आपको आइडिया मिल जाए सिर्फ है क्या इसमें। आप अगर स्क्रीन पे देखेंगे तो है इसमें क्या, लैबोरेटरी मेथड है, फील्ड मेथड है, इनडायरेक्ट मेथड है। लैबोरेटरी मेथड में आपको सिर्फ याद रखना कि कांस्टेंट हेड permeability टेस्ट होता है और फॉलिंग हेड मतलब वेरिएबल हेड permeability टेस्ट होता है। वही फील्ड मेथड की बात करेंगे तो पंपिंग आउट टेस्ट और पंपिंग इन टेस्ट होता है। फील्ड मेथड का मतलब क्या हुआ कि आप डायरेक्ट मतलब आप सॉइल ग्राउंड पे जा रहे हो और वहाँ पर आप ये टेस्टिंग कर ले रहे हो, ठीक है, इसी को फील्ड मेथड बोला जाता है कि आप फील्ड पे ही, ठीक है, जो भी मतलब जो फील्ड का आपको टेस्टिंग करना है, permeability उसकी क्या है, ठीक है, उसको डिटरमाइन करना है तो जहाँ का भी आपको डिटरमाइन करना वहाँ पर जाइए, वहीं पर आप डिटरमाइन कर सकते हैं, ठीक है। उसके लिए कोई मतलब स्पेशल प्लेस नहीं चाहिए जहाँ पे आप जाकर उसकी टेस्टिंग करो, जहाँ का आपको सॉइल का टेस्टिंग करना है वहाँ पे कर सकते हैं। इनडायरेक्ट मेथड भी मतलब आ, कह सकते हैं, अब इनडायरेक्ट मतलब एक तरीके से मैं बोलूँ ना कि थोड़ा सा जस्ट अलग वे में कैलकुलेट करने के मेथड को इनडायरेक्ट मेथड बोल रहे हैं, ठीक है। तो वो किस तरीके से होगा वो चीज़ें आपको अगर समझनी है तो जो जो जितनी ये पॉइंटें मैंने समझाया है उन सभी चीज़ों के बारे में आप आसानी से जान सकते हो और आसानी से जानने के लिए आपको कमेंट करके ज़रूर बताना होगा, ठीक है। कांस्टेंट हेड permeability टेस्ट ये आपको नेक्स्ट वीडियो में मिल जाएगा, वहीं फॉलिंग हेड permeability टेस्ट उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में मिल जाएगा। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि ये जो फील्ड मेथड है, इनडायरेक्ट मेथड है, तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो देखते रहिए और मेरे साथ जुड़ते रहिए कि ताकि मैं आपके जो प्रॉब्लम है, जो आप किसी डिफ़िकल्ट सिचुएशन में फंसे हैं तो उसका मैं सोल्यूशन दे पाऊँ। तो देखते रहिए। Thank you for watching this video.